गुष्ट के जुए निदे सुनी वालकम टू इजली वालकम टू इसली वालकम टू इसली आप 10th का exam देकर 11th class में आ चुके हैं और आप ले चुके हैं 11th science और आपके पास में है प्यारासा प्रारभ मैच जो कि मैंने बड़े ही दिल से आप लोगों के लिए बनाया है अब जब आप 10th class से निकलके 11th class में आते हैं तो बहुत सारी बाते हैं जो मुझे आपसे भी करनी है क् पढ़ाना is important but first lecture है तो मैं कुछ बाते हैं आपसे थोड़ी सी शियर करना चाहूँगा दस एक मिनट तो बात यह है क्योंकि जब 10th class से आप आते हो हो सकता है कुछ बच्चे है सो जिनके 95% हो 96% हो अब वो चीज वो लेके बैठे हो है कि मेरे 96% है मेरे से intelligent कोई नहीं है वो 11 11th class में आते हैं हो सकता है उनके 75% हो जाए 65% हो जाए या 11 उनको समझ में आनी बंद हो जाए तो ही 10 में आपका क्रेमिंग से रटने से काम चल जाता है और आपके मार्क्स आ जाते है बढ़िया 11th class में आपको हर चीज समझनी पड़ेगी हो सकता है आपके 10th class में को बच्च क्या 11th class में उसको अच्छा लगने लग गया तो उसके मार्क्स आने लग तो मैं यही कहना चाता हूँ आप चीजों को अब्जर्व करना आपके आसपास जो भी हो रही है साइन से सब्जेक्ट है जहां पर आपको चीजों को अब्जर्व करना पड़ेगा आपके आसपास म कहां से स्टार्ट करेंगे हम यूनिट एंड मेजर्मेंट से यह आपका लेक्चर वन रहेगा प्रारम बैच का सर क्यों फीजिकल वर्ल्ड क्यों नहीं बटे फीजिकल वर्स्ट चैप्टर है तीन से चार पने एंसल्ट में है पर एक कमाल की बात यह है कि अभी तक नीट मे उससे कोई question नहीं आता और नहीं आपके CBSC board में आये हैं ठीक है तो वहां से कोई question नहीं आते हैं उसके अंदर आपके क्या है जो scientist है उन scientist लोगों ने जो inventions करी है जो principles दी है जो laws दी है उसके बारे में उस chapter में लिखा हुआ है तो वो बाते भी हम ऐसा नहीं कि हम उसको रखनी है मैं आपको पढ़ाऊंगा आपके पास video lectures आएंगे आपको video lecture अच्छे से देखना है उसके बाद में अपने notes आपको बनाने है notes बनाने है उसके बाद में आपको DPV मिलेगी उन DPV questions को आपको solve करना और यह बहुत important होता है DPV questions solve करना बच्चे नहीं करते हैं solve और backlog र is very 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 important ही बिटा अच्छे से दिमाग में बिठा लेना ठीके DPV solve करनी है doubts पूछने हैं समझ में तो वापस ही वीडियो देख लिया फिर पूछना जरूर पूछना है question जरूर solve करने है और जैसे से lecture आगे पढ़ेगा वैसे वैसे मैं आपको बहुत से tips and tricks देता जाओंगा कैस से आपको पढ़ना है क्या करना है कि सरके आपको दिक्कत जारी है उन पर लगाता आपके पास में आते रहेंगे खेर अब हमें स्टार करते हैं हमारा फॉर्स चैप्टर विच इस यूट और मेजरमेंट सो भाई सबसे पहले में आप से सवाल पूछू कि भाई सर physics क्या है अगर आपसे पूछा जाए कि भाई physics क्या होती है physics क्या है तो यह को simple सी भाषा में बात करता हूँ मैं ताकि आपको अच्छे समझ मैं है अगर मैं एक line बोलू कि study of nature is physics मैं कहता हूँ study of nature क्या study of nature यह समझ लो बस खतम बात यहीं पर बात खतम हो जाती है आपकी तो भाई कि कि study बच्चा nature के study कि- इस के study गोलू नेचर की जो study होती है उसे ही हम क्या कहते है physics कहते है तो नेचर में पर द्हान के द्हान देना पड़ेगा किन पर ध्यान देना पड़ेगा observations पर ध्यान देना पड़ेगा ये मैं बात-बात कर रहा हूँ आपसे observe करना पड़ेगा जैसे अगर आपने काली शर्ट पहने किसी दिन और दूप में निकल गए गर्मी आपको लगती है बोला हाँ सर गर्मी लगती है पर अगर आपने च्छाता लेकर चलेगे च्छाता काली कलर का है दूप में जा रहे हो तो गर्मी नहीं लगती आपको गर्म चाय अच्छी लगती है ठंडी नहीं लगती क्यूं आप बोड के उपर चौक से लिख पाओगे पर आप लकडी के टुकड़े से ने लिख सकते क्यों? इसकी पीछे फिजिक्स है तो मैं अगर अब से लेकर शाम तक मैं बोलता रहूँ ना तो फिजिक्स की परीभाशा खतम नहीं होगी फिजिक्स का गुनगाण अगर मैं करता रहो तो वो गुंगान कभी खत्म नहीं होने वाला है। इतना प्यारा सब्जेक्ट है फिजिसग और इतना सिंपल सब्जेक्ट है। मतलब अगर आप इसको अच्छे से पढ़ोगे, अप्जर्व करके पढ़ोगे, चीजों को नोटिस करके पढ़ोगे, मन से पढ़ोगे, तो आम की तरह रस निकलता है और जब बढ़स्ती पढ़ने की कोशिस करोगे रटने की इसको कोशिस करोगे तो विर ये नीरस है रटना नहीं है पहला नियम आपको फिजिक्स में कुछ भी रटना बाइलोजी हाँ आप रट सकते हैं नाम होंगे उसनों वो आप रटिये पर फिजिक्स को रटना मत सुरू कर देना नहीं तो दिक्कते हो जाएंगी वो आपको खा जाएगा समझना स्टार्ट करिए हो सकता है दस दिन दिक्कत आए बीस दिन दिक्कत आए पर आप फिर उसमें ढ़ल जाएंगे तो समझना सुरू करिए कोई बीची समझ नहीं आए तो वापस से उसको पढ़ने को सोचिए सोचने की अब्जर्व करने को सिसकर चीज़े आपको समझ में आएंगी चीज़े आपको समझ में आएंगी तो वाट इस फिजिक्स बच्चा पाटी स्टड़ी ओफ नेचर नेचर की स्टड़ी क्या कहलाती है फिजिक्स कहलाती है और फिजिक्स पढ़ने के लिए हमें अब्जर्व करना पड़ता हमारे असपस क्या क्या हो रहा है बस समझ आ रही है to measurement के बारे में जानेंगे, unit के बारे में जानेंगे, properties of unit के बारे में जानेंगे, system of unit के बारे में जानेंगे, और type of physical quantities के बारे में जानेंगे, ठीक है, सो हमें start करते हैं सबसे पहले कि भाई physical quantity क्या है देखो आपको अगर दिख रहा हो यहां पर एक आपके पास में meter इंच जो है वो है मतलब इंच वाला आपके पास एक meter है टेप है आपके पास में यह तो यह हो गया घड़ी हो गई यह आपके पास में meter हो गए चीजों को major करने कि कामा रहे हैं तो इंस्ट्रूमेंट है तो भाई अगर मैं आप से पूछो physical quantity क्या है तो देखो ऐसी कुछ quantities है जिनको हम major कर सकते हैं instruments के waard him जैं जैंके तो इसके मालो इसके तुरू हम length major कर सकते हैं इसके तुरू हम अध्यक सकते हैं मज्य मतलाव ऐसी कोई भी quantity क्वट सकते हो सकते हो किस्के द्वारा instruments के द्वारा तो एसी quantities कों हम क्या कहते है फीजीकल क्वांटिटी कहते हैं मिटा तो क्या बोलेंगे तक क्वांटिटी विच कैन बी मेजर्ड पाइन इंस्ट्रूमेंट एंड डश्क्राइब दा लॉज ऑफ फिजिक्स अर गॉल्ड फीजीकल क्वांटिटीज तो ऐसी क्वांटीटीज जिनको आप बच्छा पाटी क क्या कर सकते हो मेजर कर सकते हो माप सकते हो उन quantities को हम Physical Quantities कहते हैं और इनी फिजिकल QUANTITIS की मदद से Physics के log को हम describe कर सकते हैं जैसे mass को हम熱 कर सकते हैं Mass क्या है फिजिकल क्वांटिटी है टाइम को मेजर कर सकते हैं, टाइम क्या है, फिजिकल क्वांटिटी है, इलेक्ट्री करंट की बात कर, इलेक्ट्री करंट को मेजर कर सकते हैं, फिजिकल क्वांटिटी है, लेंथ को क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, लेंथ क्या है, फिजिकल क्वांटिटी है, वाल्यूम क है ऐरिया क्या है फिजिकल कौन्टिटी है तो मतलब जिन koy major कर सकते हो उन्हेया हम nuclear फिजिकल कौन्टीटी कहते हैं जिनके को पढ़ा जाता है एक एक होता है नोन फिजिकल क्वांटिटी एक क्या होता है बैटा पिटा नोन सुiell कल कौन mus form quantity क्या है ऐसी physical quantity पहली बाद तो non physical quantity पोल रहा हूं तो मतलब ऐसी quantities आप इनको कह सकते हो जिनको measure नहीं कर सकते जैसे मैं प्रेम करता हूं किसी से तो मैं प्रेम करता हूं किसी से तो मैं कितना मैं प्रेम करता हूं ज्यादा करता हूं कम करता हूं मैं उसको मेजर नहीं कर सकता मैं उसको माप नहीं सकता ठीक है मैं दुखी हूं मैं कितना दुखी हूं मैं यह मेजर नहीं कर सकता है आप दयालू है आप कितने दयालू कैसे मैं जरूर कर सकते हो कि यह लड़का ज्यादा बिगडा हुआ है और यह कम बिगडा हुआ है compare कर सकते हो तो यह ऐसी चीजे है जिनको हम बोलते हैं नॉन फिजिकल क्वांटिटी तो नॉन फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं बस समझ आ रही है ओके आछ आप किसी को like करते हैं किसी को पसंद करते हैं तो कितना पसंद करते हैं कितना कम पसंद करते हैं उसको माप नहीं सकते तो वो जाती आपकी नॉन फिजिकल क्वांटिटी इतनी बास समझ में आती है तो हमने यह देखा कि फिजिकल क्वांटिटी इस क्या है अब हम पढ़ेंगे मेजरमेंट क्या is not a physical quantity, इन में से कौन सी quantity, physical quantity नहीं है, time, हाँ भई, time तो physical quantity होती है, volume, yes sir, volume भी physical quantity होती है, mass, sir, mass भी physical quantity होती है, inertia, very very important, inertia, physical quantity नहीं होती है, inertia क्या चीज़ है, तो अगर बात करें, inertia क्या है, तो inertia क्या है, property, क्या inertia, property है, किसकी, किसी भी body की, this property of body, क्या है, क्या है, ये, property है, किसी भी body की, कि वो अपनी, जो position है, rest की position हो, चाहिए उसकी motion की position हो, उसमें change का oppose करने के वाली ये property है, मान लो मैंने कहा, कि मेरे पास में, एक 5 किलो का पत्थर है, और मैंने कहा, मेरे पास में एक car है, तो मैं बोलूँगा, car का inertia जादा है, और 5 किलो के पत्थर का inertia कम है, कार को हिलाने में, उसकी position change करने में, rest वाली अगर position में वो है, उसको change करने में, मुझे ज़्यादा force लगाना पड़ेगा, पर 5 के लिए को पत्थर को मुझे हिलाने में, उसकी position जो है, rest वाली उसको हटाने में, मुझे कम मैनद करने पड़ेगी, तो ऐसी property body की, जिसकी वज़े से object, अपनी position, state of position, चाहिए वो rest वाली हो, चाहिए वो motion वाली हो, उसमें वो oppose करे, उसमें change का oppose करे, उसको हम बोलता है inertia, so inertia, जो है वो property है body की, हाँ, पर अगर mass ज़्यादा होगा, तो आप कह सकते हो कि यह जो property है body की, मतलब inertia जो है, वो ज़्यादा होगा, और भई अगर mass क्या है बेटा, mass अगर कम है, तो यह जो property है body, जिसको आप inertia कह रहे हो, वो inertia क्या होगा, कम होगा, पर inertia is not a physical quantity, inertia को आप measure ही कर सकते हूं इसक्त और निर्स च्ट आइई है प्यार एक प्रौपरटी होगई लाकिस इंसान के कि कितना प्यार करता है लुखी है वह मतला वे चाहिघ हो फिमीन डुक्षिता eleo तो यह फिजिकल क्वांटिटी नहीं है यह के वल इस चीज़ का वो है डिगरी है कि भाई कोई भी बॉड़ी अपनी स्टेट ओफ रेस्ट इस्टेट ऑफ मोशन में चैन्ज कितना ज्यादा पोस्ट करती है तो जाना पोस्ट करती है इसका मदब उसका इनर्चा ज्यादा है और मास अगर ज्यादा होता तो यह प्रोपेटी भी ज्यादा होती है आपके सकते हो मास फिजिकल क्वांटिटी पर इनर्चा फिजिकल क्वांटिटी नहीं यह ध्यान रखना वेरी वरी इंपोर्टेंट आगे बढ़ते हैं नेक्स कोशन देखें विच आप दीज इस फिजिकल क्वांटिटी इनमें से कौन सी क्वांटिटी फिजिकल क्वांटिटी है लाइट की बात करें तो भाई लाइट फिजिकल क्वांटिटी नहीं है रोशनी फिजिकल क्वांटिटी नहीं है ग्रेविटेशन ग्रेविटेशन फिजिकल क्वांटिटी नहीं है साउं कर सकते हैं तो विवलोशिटी इस और फूसिकल क्वाइंटीटिटी ओक श्मझार फूसिकल क्वाइंटिटी यह आप हम आते मैं मेजर्मेंट पर इस प्रेस प्रोसेस measurement is a process by which we are able to understand that any physical quantity is how large or small compared to any basic reference standard the सब्सक्राइब करता हूं तो वाट इस मेजर्मेंट मेजर्मेंट इस प्रोसेस बाइवेच वी आर आपल तो अंडरस्टेंट बैट एनी विजिकल क्वांटिटी इस हाव लार्ज और हाव स्मॉल टू कंपेर एनी बेसिक रैफ्फरेंस स्टेंडर्ड समझ में कुछ नहीं आय ये हमारे जो भाईया है इनका नाम है गोलू ठीक है ठीक है सर और ये है मोलू भाईया ठीक है अब गोलू भाईया जो है ना थोड़े चालाक किसम के हैं लोगों को ठगने का काम करते हैं ये समझे लो आप तो और ये जो मोलू भाईया है ये हमारे जैसे थोड़े बोले भ बोले बाले इंसान को आद दोने तारे से मतलब नहीं है ठीक है अब क्या होता है गोलु भाईया ने मोलु भाईया को एक दिने कमिट्मेंट दी क्या कि भाई मोलु जी अगर आप मुझे सो बोरी सो बोरी गेहूं की कि दे दोगे किसनी सो बोरी गेहूं की दे दोगे किसने बोला गोलु जी ने बोला कि मौलु भाईया आप अगर हमें सो बोरी गेहूं की दे देंगे ना तो हम आपको कितने हजार कदम कितने कदम हजार कदम जमीन हम आपके नाम लिख देंगे ये किस ने कहा गोलु भाईया ने कहा तो मोलु जी ने बोला कि ठीक है साथ आप हमें हजार कदम जमीर दीजिए हम आपको सो बोरी है वो गेहूं की दे देंगे ये हो गया गया पंड पर जब इन्होंने सो बोरी गेहूं की दी तो गोलु ने क्या किया इसके साथ मैं ऐसा कुछ किया कि उसकी वजह से मोलू बहुत परिशान हो गया और मोलू के लड़ाई गोलू से हो गई अब गोलू और जो मोलू होते हैं वो लड़ाई करते हैं वो सुल जाने पाते तो क्या करते हैं लड़ते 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 अब राजा साभ के सामने गोलू और मौल लड़ रहे होते हैं तो मैंने बताया कि प्रॉछाइँ इसको सोब अुरी गहों की दी यह और गोलु भहिया ने हमसे वादा किया था कि हमें वह हजार कदम जमिन देंगे तो उन्हों ने पूछा राजा साब ने कि भाईया मोलू जी आप बताओ कि आपको हजार कदम जमीन मिली है नहीं मिली तो गोलू जी ने बोला मिली है मैंने दी है जमीन तो मोलू ने अब अपना रोना रोया कि राजा साहब हमको गोलू भहिया ने हजार कदम जमीन तो दी है पर हमारे साथ दोका हुआ है वो लग क्या बात हो गई गोलू के जो छोटे बेटे हैं ना बोलू आफ जो बोलू है वो चोटे से बच्चे हैं पांस साल के बच्चे जिसके छोटे चोटे पर गुरतने और चुंटे चोटे पर हैं आ सुनको अजार चल्वा दिया और यह acaigned हमने तो सोचन था कि गोलु भह το जलेंगे अजार कदम या फिर हजार कदम मैं चलुँगा और मैं ना पूँगा मैरे अजार कदम और फूत नीशरी मेरी होंगी पर इन्हों ने तो हमारे साथ पर छोटे जो इसका बेटा था चोटे चोटे पैर थे वो दिया तो यहां पर प्रब्लम फस गई राजा भाई साब को समझ में आ गया कि गडबड तो हो रही है सामराज्य में क्योंकि उसी दोरान इनके पास में ऐसा ही एक एक एस और आया था और वो केस क्या था उस केस में क एक चालाक किसम का एक इंसान था व्यापारी था चालाक किसम का एक व्यापारी था बिजनस्मेन था वो लोगों को ठगी का अगाम करता था ठगता था वो लोगों को कपड़े का वो धंदा करता था कपड़े का धंदा करता था अब जब उससे बाहर के लोग लेने आते थे कपड़ा तो वो क्या करते थे वो वहां पर चतुराई कर जाते थे क्या करते थे मतलब पहले के जमाने में जब हम मेजर करते थे लेंद को तो हमारे हाज से मेजर करते थे ऐसे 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 मेजर करते थे कि कमिट्मेंट ऐसे करते थे बॉंट पे लिखवाते थे कि हम को आपको सो बितल सो फोर हैंड कपड़ा देंगे पर जब मपवाने की बात आती तो यह भाई साब भी जो है इनकी कोपी कर रहे होते थे और अपना चोटा बेठाथ चोट चोटे हाथे जो उसके उससे वह से थाई तो अब पूरे समराज्य में जितने भी ज्यानी लोग थे उन सब को बुलाया गया और वो सब आके बैठ जाते हैं मतलब पूरे समराज्य के उसमें बैठक के अंदर सबसे सलाम उच्छा रख रहा गया तब राजा साब ने बोला कि ऐसे तो गलत हो जाएगा कि सब सबके पैर का नाप अलग अलग है सबके हाथ का यह जो साइज यह सबनला गया सब गलत हो जाएगा यह जो हमारा हम नीचे वाला जो भूत है मोलजाचा के जो पैर यहां से लेकर यहां तक की मेजर मेंट ले लो आज से आप इसको वन पुट कहोगी और एक काम करो मेरे नाक से लेकर मैरे हाथ के यहां तक की यहां तक की लेंद्स मेजर कर लो इसको हम आच से वन यार्ड कहेंगे यह डिसाइड हुआ और समराज्य में उन्हों ने वन यार्ड जितनी लेंथ की जो रोड है और वन फूट जितने लेंथ की जो रोड है पूरे समराज्य में बटवा अब बिल्कु सब्सकु साही चल लग गया दिक्कत निया सब्सक्राइब आप किसी ने बोला जाके कि मुझे काम करो मुझे टैन यार्ड रस्पी देदो टैन यार्ड रसी जितना बड़ा यहां से आदर जितना बड़ा हाथ है उसका टैन टाइम्स रसी दे दो तो राजा-सा हाथ या अलग-लग क doctrine की जो पैर्टी साइजों मेज़रनी हो रही थी हम बीन लिघ्वरों के बाहर जो पतंग का मांचा बेचा करते है तो एक रुपय का दस हाथ दिया करते है इसलिगुंठ के तो हम पुर्णे मारकेट मेसे लोड़ किसका प्रज़ा का इतना बड़े पैर है उसका दस गुना उसको रस्टी चाहिए तो यहां पर जो टैन आप देख पा रहे हो गई और जो यह याड़ है यह आपका हो गया देख बेजिक रैफ्रेंस स्टेंडर्ड जिसको आगे चलके क्या बोलेंगे यूनित कहेंगे और यह आपकी क्या हो गई आपकी numerical value हो गई जिसको हम n से लिखेंगे मैंने कहा कि भाई मुझे 5 yard रसी चाहिए इसका मतलब 5 numerical value हो गई और yard क्या हो गई length की unit हो गई तो ये फिर decide हो गया तो बहुत दिनों दों सब को सही चल रहा था पर यहाँ पे problem थी कि scientist तो भी scientist होते हैं scientist तो क्या होते हैं scientist होते हैं अब यहां पर क्या problem थी वो मैं बताऊंगा थोड़े देर में पर वापस से हम एक बार measurement की तरफ चलते हैं ताकि वह को definition समझ में आ जाए क्या लिखा हो है यहां पर so measurement is a process by which we are able to understand that any physical quantity is how large कितनी बड़ी है और how small कितनी छोटी है वह मैं पता लग जाए व्यापारी के सामने को कि व्यापारी की चला की समझ में जो चोटे बेटे से नपवा रहा था और बाट रहा था तुन्हों ने बोला कि यह काम करते हैं या तो तुम इस देश से निकल जाओ नहीं तो हमारे जो राम सिंग है उनके बजन जितना कपड़ा तोल के लोगों मे नहीं है मैं तो इससे जादा और ठगी करके और पर सक बना लूँगा पर जब मापने की बारी आई तो वो जो राम सिंग जो नाम था राम सिंग नाम का उस राजा का बहुत बड़ा हाती हुआ करता था तो रोने पर चलागी खेलते राजा साबने भी केवल सब्दों में ग कोई कि है तो पहले समझो दुबारा से वापा समझते हैं तो मेजरमेंट इस प्रॉसेस भाइविच वी आरे एबल तो अंडरस्टेंड और एनी फिजिकल क्वांटिटी इस हाव लार्ज और स्मॉर कंपेट बैसिक रेफरेंस स्टेंडर तो बैसिक जो रेफरेंस स्टेंड रॉड बनवाई रखी हैं आपने समराज्य में वन फूट किया वन यार्ड की जो भी बिना रखी है और मालो गुखंप आ गया को त्रास्थी हो गई और वो सारी रॉड खतम हो गई तो अब वन यार्ड कहां से लेकर आओगे अब आप वापस से वन फूट कहां से लेकर द अंडर हम को ऐसा लेना चाहिए जिसको हम रिपर्डियूस कर पाएं दूबारा बना पाएं बस समझ आरी मेरी हां तो साइंटिस्स ने सोचा फिर एक जुगाड निकाला अब आपको में एक एक जमपल बता रहा हूं लेंद का उन्होंने क्या बहुत चोट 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 पार्ट कितना वन अपॉन टैंथ मिलियन पार्ट जो था उसको क्या कहा गया कि इसको आज से हम क्या कहेंगे वन मीटर कहेंगे यह फिर राजा वाजा अभी अगर खतम हो जाते हैं वो सारी रॉड वगेर खतम हो जाती है लेंद कैसे में तो इससे आप निकाल लगा बहूर अर्थ है और इनका वन अपॉन टैंथ मिन जो भाग है उसको आसे में मिटर हो गया पर यह साइंटिस्ट होते हैं कितना पॉलिशन बढ़ रहा है चीज़े बढ़ रही है मालो अर्थ भी नहीं रही तो इंसानों किसी दूसरे घरे पे जाके रहना पड़ा तो मंगल घरे प समय जिजधे चाह है आपको बता रहा हूं डेफिनेशन वो भी सिंपल भास्षा में सो अब हम वन मींटर किसे कहते हैं या आप इस्टेंड कि से लिया गया अब जू स्टेंडर है वह लिया जा रहा है लाएट के थू मतलब लाइट के थू मतलब अब यहाज आता ऑगि ला आएगी उस डिस्टेंस को हम क्या कहेंगे वन मीटर कहेंगे अब यह डैफिनिशन है वन मीटर की ठीक है तो कहां से कहां हम पहुंचेंगे आप यह समझ किये सो लाइट उन अपॉर 10 पाउरे इतने सेकेंड में जितना दूरी चल जाते सख़र समां मिठर करें अब लाइट खत्म व गया ऋंसान भी रहे और इंसान नहीं है तो उन मीटर का कोई मतलब नहीं है वन की जी मतलब नहीं फिर तो किसी चीज़ का कोई मतलबी नहीं है तो यह अभी तक हमने बनाया है तो ऐसे हम यूनिट बनाते हैं ऐसे हम मेजरमेंट करते हैं तो चीजों को मापना बहुत जरूरी हो जाता है हमारे लिए और जब मापने की बारी आती है तो हम बेसिक जो रेफरेंस प्रड़ को ही हम कहते हैं बच्चा पाइटी क्या यूनिट ठीक है जैसे मैंने लिखा 10 kg तो यह क्या हो गया 10 kg मेजरमेंट किसका मेजरमेंट है मास का ठीक है जहां पर 10 नुमेरिकल वैल्यू और केजी आपकी हो गई यूनिट अगर मैंने कहा क्या हजार मीटर तो हजार मी यूनिट हो गई तो यह आपके लेंथ का मेजरमेंट हो गया बस समझा रही है तो मेजरमेंट में दो चीज होती है मेजरमेंट में कितने चीज़ें होती है मेजरमेंट में दो चीज होती है पहली तो निमेरिकल वैल्यू और दूसरी यूनिट और जब निमेरिकल वैल्यू और यूनिट को एक साथ लिखते हो तो यह चीज़ क्या रहती है इसको थोड़ा सा समझते हैं जैसे आपको समझाता हूं मालो मैंने 1 kg लिखा तो मैं 1 kg क्या लिख सकता हूं 1000 ग्राम लिख सकता हूं इतना जो मेजर मेंटर थोड़ा बहुत आपने 910 में छोटे किलासों में पढ़ा है इसलिए तो यहां पर नुमेरिकल वेल्यू क्या है एंवन मालो यूनिट को मैं क्या बोल रहा हूं यूवन यहां पर नुमेरिकल वेल्यू क्या हो गई हजार इसको मैं एंटू कहा नुमेरिकल वेल् है माच समझ आई बीटे विला हाँ सर ठीक है सो मेजर में दो चीज नुमेरिकल वैली और यूनिट और इन दोनों का इस तरह क्या होता कॉंस्टें रहता है जैसे मैं आपको यह एक्जांपल देके बता है और इसको पढ़ेंगे अच्छे से पर थोड़ा सा जान समझी इसको सब्धार चोड़े सवाल यहां सबस्क्राइब की मेरे को आप ग्राफ बिना पटा ही एक मेरे समें अग्यों और में आताए कि छोड़े यहां doctor पर निसकरस की एन इज इन वरसली प्रपोर्श headlines-थे इन प्रफॉशनल प्रपोर्शनल तु रहा है तो बीभी इं अपॉशनल बहुत है और इस को पढ़ेंगेatics असरे है प्रोपोर्शनल पते मैंxic घट रहा है तो भी बढ़ेगा मतलब अगर बी को बढ़ा दिया तो अ बढ़ेगा ये इनुवर्सली प्रपोर्पोर्शन का मतलब होता है तो मतलब यह होगे अ यूमेरिकल वैल्ईू और यू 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 questo नि बढ़ी यू नि जितनी लार्ज होगी यू जितनी क्या होगी ला क्या होगा स्मोल होगा और न्युमेरिकल वैल्यू जितनी स्मोल होगी उसका न्युमेरिकल वैल्यू उसकी न्युमेरिकल वैल्यू उतनी क्या होगी लार्ज होगी जैसे आप मुझे पताओ केजी बड़ा या ग्राम बड़ा सबको पता है सर केजी बड़ा है तो केजी ना इसका वन है तो यह मैं कहना आपको समझाना चाहरा था तो यहां पर इन्वर्सली प्रपोर्शन इसका मतलब ग्राफ इस तरह का आएगा इस तरह का रेक्टैंगल हाइपर बोला आएगा मतलब जैसे यू बढ़ेगा वैसे वैसे एन कम होता जाएगा यू के बढ़ने पर एन कम होता जाएगा जिसे से यूनिट बढ़ दी होती जाएगी वैसे वैसे न्यूमेरिकल वैल्यू छोटी होती जाएगी अच्छा एन्यू और न में बनाए तो यह ग्राफ ऐसा आएगा क्यों आएगा इसा ग्राफ क्योंकि एन्यू तो क्या है कॉंस्टैंट है और अग पॉशन में यूज होगा वह लग जाएगा तो एन यू का जो मल्टिप्लिकेशन आएगा वह रहेगा वह चैन्ज नहीं होगा तो इसलिए ग्राफ इस तरह का या फिर यहां पर बनाए तो यह ग्राफ यह इस ट्रेट लाइन आएगा पैरलल टुस एक्स एक्सिस इधर यह ए लग जाएगा पर और यू का मल्टिप्लिकेशन रहेगा मालो एन इंटो यू जो है वह उसे रही हों और अच्छे से वह होने चेह जिसको किया कर सकें इस लिए कुछ परकटी होती है आपने किसकी यूट की याद करना मेरे साथ वेरी वेरी इंपर्टेंट था ना कॉंसेट पहला कॉंसेट क्या है वह शूटेबल साइज की होनी चाहिए ठीक है जिस से की डिखे चैलकुलेशंग आसान रहे तेका था क्याला कोम्फिकेट कॉम्फिकर्ड नहीं हो जाये ताश्य होने चाहिए सब आइसे उनिट इसको सब जाने ऐसा नहीं है कि मैंने को यूर्ट बना लिए अपनी मन में और वो मेरे मेरे टाउन में चलती है और आपके टाउन में चाहते तो उसको पता ही निए क्या ओगया तो ऐसा नहीं होना चीए शुटेबल साइच की होनी चाहिए और हर जगे से मुझे चाहिए तो पहला जो प्रापर्टी है यूनिट का वो कहता यूरेट शुट भी आफ सम सूटेबल साइस नेक्स्ट तो यूरेट मस्ट भी वैल डिफाइंड वैल डिफाइंड होने चाहिए जैसे मीटर की डेफिनेशन वने चाहिए कैसे अपने इसको बना दिया ऐसा नहीं बनाते हैं वेल डिफाइंड होनी बहुत जरूरी है तो यूरेट मस्ट नोट चैंज विट टाइम ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज एक किलोग्राम में चावल इतने सारे आ रहे हैं और कल एक किलोग्राम म अब कपड़ा लेने तो आपको इतना मिल गया और आज लाने को इतना ही मिला तो एसा रोड़ी नहीं होना चाहिए यूनिट जो है मस्ट नोट चैंज विद टाइम टाइम के साथ में यूनिट चैंज नहीं होनी चाहिए बस समझ आ रही है वच्छों ठीक है ना कमेंट करक जो है उतना ही वन केजी अमेरिका में होना चाहिए उतना ही वन केजी नियोर्क में भी होना चाहिए उतना ही वन केजी नेपाल में भी होना चाहिए उतना ही वन केजी आपका पाकिस्तान में भी होना चाहिए ऐसा नहीं की वन केजी इंडिया का लाग है पाकिस्तान का होता है all over the world acceptable होनी चाहिए एंड सबसे इंपोर्टन बादा यूनिट शुट नौट चैंज विद फीजिकल कंडिशन्स लाइक टैम्प्रेचर प्रेशर तो ऐसा नहीं कि टैम्प्रेचर या प्रेशर पर आपकी जो यूनिट वो डिपेंड रहे सा नहीं होना चाहिए जिसकर भड़ गया तो एक सेकेंट अलग हो गया मतलँ मालों मैंने वोला कि मैं तो पाँच घंटे के लिए घर से बाहर हूं तो चाहिशो और आप तो खहाँ कहीं पर कले घर्म जाता तो क्या वहाँ का पांच गंटा और अपर पांच गंटा अलग मैं चलता है क्रिकेट के अंच तो अगर आप कशमीर में बैटके वो बेख रहे हो जो देख रहा है यहीं बात है यह इसे नोट चैंज बेद फिजिकल कंडिशन लाइक टेमप्रेचर प्रेशर ठीक है ना तो भाई यह कहानी होती है सबसे इंपॉर्णेंट बाज वह समझार था बार बार को आपको कि यॉनेट रिपर डूसेबल होने चाहिए यहां पर आप नोट कर सकते हैं यूनेट है वो यह तो जिसको आप री परडूस कर सके हैं री परडूसेबल होने चाहिए यूनेट मस्ट भी री पर अरी इसा बनानी है जो री पैडूस हो सके है इसी कानी नहीं कर नहीं करते हैं तो नali कहते हैं टाइम आई मैं relationships कर जोल्म फिसिकल क्वंटिटीए मास फिसिकल क्वंटिटीमट इंर से फिसिकल क्वंटिटीए नहीं है यह लचोने कितनी बड़ी यह मौ थाच पॉनिकल प्रफ टेल स्टेंड एज़्यॉव कश्न बात हमने कर ली आगे फिर मैंने बताया कि जो आपका n into u है वो constant होता है यूनिट जितनी बड़ी होगी numerical value तो चोटा है यूनिट छोटा है तो numerical value बड़ा है ठीक है ना ये हमने पड़ा मुझा ओके सर बहुत बढ़ी है इसके बाद में हमने properties of unit पड़ी अब ठोड़ा सा और lecture को आगे लेके चलते हैं, अब हम पढ़ेंगे system of unit, अब हम क्या पढ़ेंगे system of unit, ओके, अगर 9060 से पहले की बात करो तो तीन system चलते थे, mks, cgs, fps, mks वो system है जिसमें mass किसमें kilogram में major होता था, किसमें kilogram में, तो उसका symbol लिख रहा हूँ, kilogram का symbol क्या होता है, kg, ठीक है, और length किसमें major होती थी, meter में major होती थी, जिसका symbol मैंने m लिखा है, और time किसमें major होता था, second में major होता था, तो मैंने second का लिख दिया symbol, तो ऐसा system of unit, जिसमें mass, kg मे, length, meter में, time, second में major होता हूँ, से हम mks system कहेंगे, m का मतलब meter, कि का मतलब kg, एसका मतलब second, ऐसे cgs मतलब centimeter, gram, second, तो मतलब length जिसमें centimeter में major होती हो, mass जिसमें gram में major होता हो, time जिसमें second में major होता हो, उसे हम क्या कहते हैं, cgs system कहते हैं, और ऐसे ही fps क्या हो जाएगा, जिसमें foot, pound, second, मतलब length किसमें foot में major होती हो, और आपका जो mass है, वो pound में major होता हो, और समय second में major होता हो, तो उसे हम fps system कहते हैं, बट 90-60 के बाद में, बहुत सारे scientists एक साथ बैठते हैं, वो एक अपनी एक meeting करते हैं, और उस meeting करने के बाद में, वो लेके हाते हैं आपके सामने SI system, system international, जो हर जगें आपको देखने को मिलेगा, तो internationally एक जैसी होने चाहिए, तो अभी भी कई जगें pound का यूज होता है, विदेशों के अंदर, हमारे या नहीं करते हैं, kg में यूज करते हैं, मास को, तो पर यह कह रहा हूँ, system international, सब साइन्टिस्ट बैते हैं, उन्होंने डिसाइड गया कि हम ऐसे आगे से units को पढ़ेंगे, हमारे जो व्यापार के अंदर, जो लेंदेन के अंदर, जो चीजे हो रही है, सब लोग समझ पाएंगे कितना किलो समान गया, कितना केजी समान आया, तो यह सब चीजे हैं, तो ऐसा ही system के अगर बात करते हैं, और ऐसा system में अगर हम quantities को देखें, तो quantities 3 तरह की, और quantities 3 तरह की तो उनकी unit भी 3 तरह की हो गई, एक हो गया fundamental unit, एक हो गया derived unit और एक हो गया supplementary unit, ऐसी quantities मेर जाते हो, तो fundamental quantities, derived quantities और supplementary quantities हो जायेंगे, तो आपकी जो quantities हैं, ऐसा system के बाद में हम कैसे पढ़ रहा है, fundamental quantities पढ़ते हैं हम derived quantities पढ़ते हैं हम supplementary quantities पढ़ते हैं अब इनको समझने कोसिस करेंगे कि यह fundamental derived supplementary quantities क्या है या इनकी units क्या है इनको हम थोड़ा सा समझते हैं तो यह 1960 के बाद किया है ठीक है और जो ऐसा ही है उसमें भी mass आपका kg में length meter में और time second में क्या आता है पर को scientists को सम्मान देने के लिए हम उनके नाम के जो है हमने यूनिट बना दिया जूल साइंटिस्ट का नाम है एनर्जी की यूनिट है वो हमने जूल बना दिया उनके सम्मान में तो फिर यह हमने यहां पर इंट्रड्यूस करी चलिए आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले हम जानने की कोसिस करेंगे कि fundamental quantity और उनके यूनिट के सबसे पहले हम जाने कि fundamental quantities क्या होती है बढ़े fundamental quantities हैं क्या उन पर इसर चर्चा करिए तो fundamental quantities बोल रहा हूं तो उनकी यूनिट क्या हो जाएंगी फरिजिकल Q duck है उनको हम Fundamental quantities कहते हैं और जिनको Fundamkeit sich का से derive किया जाता है उनको हम derived quantities कहते हैं और supplementary quantity होते हैं दो होती हैंक होती हैं एंगल और एक होती हैं आपका solid angle एक बार आप नाम याद रख इसको मैं पढ़ाऊंगा अच्छे से एक होता है एंगल और एक आपका होता है है सोलिड एंगल तो यह चीजह हम पढ़ेंगे जब हम बेसिक मैंतेमेटिक्स पढ़ रहे होंगे तब हम पढ़ेंगे देखो मैंने लिख सेंदरी सेट के पढ़ेंगे तो हम यह सब चीजए पढ़ेंगे अंगल क्या होता है है solid angle क्या होता है सब मैं आपको पढ़ाऊंगा अच्छ से पढ़ाऊंगा को टेंचन नहीं है ठीक है तो भाई सप्लेमेंटरी क्वाइटी होती एंगल और है वो हमारा भी पॉइंट हमारा यह है कि fundamental quantities क्या है तो ऐसी जो किसी दूसरी physical कॉंटिटी पर डिपएंड नई करती है उनको क् dit Demon dib आपकी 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 लेंदे मास टाइंब लूमीनियस इंटन सेती है तो नात लेंद्ए को डिराइब करते हैं मास के तुरू ना मास को डिराइब करते हैं टाइम के तुरू मतलब यह सब अपने आप में क्या है इंडेपेंडेंट है ठीक ना तो भाई साब यह जो साथ है इनको हम इनको अच्छे से याद कर लेना कितनी होती है 7 हेला कॉवशन कितनी है 7 7 होती है जरू मॉफ्सक्ण्ट का केलविस होता है इस GOT कम ओंत अ लुमिनियस इंटेंसिटी उसका यूनिट होता है आपका केंडेला लुमिनियस इंटेंसिटी यह नया नाम होगा यह अपने सुना होगा जिसे मालों आप एक बल्ब के सामने खड़े हैं और बल्ब से बिल्कुल आप पास में हैं तो आपकी आखों पे जो लाइट गिरेगा लुब ब्राइटनेस होगी वो आपके आउखों पे ज्यादाहीगी दूर होंगे तो कम इंटेंसिटी का लाइट कम ब्राइटनेस और उसका चणिल किलोग्राम का केजी होता है सेकेंड का एस होता है एंपियर का कैपिटल ए होता है यह नहीं होता है एंपियर का कैपिटल ए होता है और कैल्विन का क्या हो जाता है के हो जाता है मोल का मोल होता है और कैंडले का सीडी होता है बास समझ में आ गई यहां तो को दिक्कत ने किसी बच्चे को ठीक है एक यह कैल्विन का के तो हम को सब्सक्राइब नहीं करती है उन्हें फंडामेंटल क्वांटिटी कहते हैं और यह साथ होती है अगर आगे वढ़ते हैं तो आगे क्या हो जाएगा आपके डिराइव फिजिकल quantities consequence is better derived physical quantities so kya होते ही फिजिकल quantities which can be expressed as a combination as a combination of base quantities are called derived quantities ठीकिटा दुबार समझना physical quantities which can be expressed as a combination of base so base quantities मतलब fundamental quantities so cha fundamental quantities बोलिए चाहे base quantities बोलिए बात एक ही है तो ऐसी quantities जो base quantities की मदस से या base quantities के combination से या फिर fundamental quantities की combination बनाए जाती है उनको हम derived quantities कहते हैं जैसे area अगर area हम बात करें तो दो length होती है length into length या पिस लिए लेंट into width या जो भी आप लिख रहे हो तो width भी एक तरह की length होती लेंथ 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 ही होती है इसको meter मेंच करोगे तो area में 2 length ऐसे volume की बात करोगे तो volume में कितनी length होगी माल। महीं में थीन लेंद होगी अलवे स्पीड की बात कर रहा हो hairstime बराबर क्या होता है स्विटन का डिस्टन्स का पॉन टाइम लिवlington के तर रहें तो डिस्टेंस से क्राइब लेंट से क्या होता है लेंथ ही होता है तो लेंथ अपूं टाइम तो हम मास लेंथ टाइम इनके हैं इनके हेल्प से जो क्या इतनी बना रहे हैं वो सब अंगल को छोड़ दो और इन साथ fundamental quantities को छोड़ों सके लाव जितनी भी बची वो सारी की सारी derived सारी की सारी derived physical quantities है बच्चों इतनी बात समझ में आ गई आप सब लोगों को तो डिश्यकल कॉंटिटी इस क्या होती है को दिक्कत नहीं है इसमें अच्छा इक्सेलरेशन भी क्या होती है आपकी एक्सेलरेशन भी क्या है आपकी कौनसी फिसकल में अपसे यहाँ पीचलेड लेता हूं ठ़के ठेगा न हो जजबनेटा प्रड़ाइट करने कि अ log डिपेंट dialogues कितनी फॉंडमेंटल ऐसुड रिखाओ है और टी तोपे लो Indigenous आ चैन्ज फिजल एचृ। कौन सी रेट टाइम के साथ में तो बेसिकलिक्या हो जाएगा स्क्राइब लिखेंगे डेल्टा वी यह इसको आपन लिख देते हैं चला एक बार अपन यह लिख देल्टा भी बाई डेल्टा टी चेंज इन वेलासिटी एपॉन अब जो स्पीर होती है या वेलासिटी ओटी तो इसको कैसे लिखते है पन इसको इसको एक बार डिस्टेंस अपॉन टाइम और टाइम नीचे पहले से यह तो टाइम इंटु टाइम क्या होगा ताइम का स्कुर्ण होगे तो इसको तो कितनी फिजिगल कॉंटिटी जो गई न तो दो पे डिपे आंसर क्या जाएगा दो से बनाए गई है अच्छा कुछ और छोड़ छोड़ चीज़े समझते हैं यह कुशन तो वही वापस से आ गया चलिए इसको समझते हैं पहले आजाओ जैसे वह कहा चोड़ चोड़ सवाल करेंगे आलांकि ऐसे कॉश्चिंस हम जब डाइमेंजिन वाला टॉपिक पड़ें हैं तब बहुत अच्छे आपको समझाऊगा पर अभी छोड़ चोड़े सवाल हमको करने जरूरी है जैसे पहले सवाल मैंने आपसे पूछा और पहले सवाल मैंने आपसे क्या पूछा पहले मैंने पूछा कि यह बताओ 10 kg में कितने ग्राम होते हैं मैंने पूछा 10 kg में कित अब यहां पर आपको निकालना है और यू टु आपने ग्राम दिया हुई यह है है अब सब करते क्या है यहाँ यहाँ घ्रण कि बात करें किलो ग्राम किजीक बात करें किलो ग्राम का हाजार का हजार प्रतार का एं 2ी जी कट गया जी से जी पावर फोर इंटी पावर फोर रापका आप पास आ गया तैन तो दी पावर फोर तो भाई कितना होगा का लिखोगा दिखोगे 10 kg 10 kg बाबर 10 की पावर 4 ग्राम होते हैं यह आप कहे दो गी विलहांसर कह देंगे चाहिए को छोटा सवाल पूश्पल सवाल पूश्पल सवाल मैंने आप से पूछा कि विद्ञाए एक बात बताओ एक नूटन किसकी उनिट है फोर्स की उनिट लेते हैंक नीटन मेंyu कितने डायन होते हैं डायन क्या है डा Parce की उनिट है कौन सिस्टम में और यह आपकी किसम हो गई आपकी मैं होगी कि नियुटन कि यूनीट से हो गई आपकी फोर्स की यूनीट हो गई इस वाल को कैसे किया जाए मैंने कैसे अजा नहीं सिखाया उन हुग और युवन इस इक वल तू एंटू नीटन हो गया और यूवन सर यूवन न्यूटन हो गया और अफॉर्स आपने पड़ा होगा प्राबर क्या पड़ा मास की यूनिट क्या हो जाएगी आपकी MKS में KG और acceleration की क्या हो जाएगी मिटर पर सेकेंद स्क्वाइर मिटर पर सेकेंद स्क्वाइर वेलोसिटी अपॉन टाइम और velocity की क्या होती है मीटर पर सेकेंद और नीचे एकոर टाइम जीस समझो अगर acceleration की बात करो तो V आपॉन टी होता है सब्सक्राइब इसलिए इतनी थोटी आपको आती होगी तो केजी क्या लिए सकते हो केजी मीटर सब्सक्राइब अच्छा डाइन किसमें है फोर्ट की यूट पर सी जिस में है तो सीजी एस में के जिए क्या आएगा ग्राम आएगा मीटर की सेंटीमिटर आएगा और सब्सक्राइब यहां यह हम ने से लिखते हैं हम डाइमेंशन जिब पढ़ेंगे तो इससे भी सिंपल तरीका और पढ़ जो बड़ी यूट है ना उनको तोड़ना सुलू करते हैं बड़ी जो लिखो ग्राम वाली को मत लिखो तो केजी एक केजी में कितने ग्राम हाजार ग्राम एक मीटर में एक मीटर में एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं सो सेंटीमीटर होते हैं सो सेंटीमीटर होते ह सेंटीमीटर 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 सें तीन यह हो गया और दो यह हो गया समाझे रहे हो तो कितना अधिए पावर आपके लिखो गे कि एक न्यूटन में एक न्यूटन में टैन की पावर फाइफ डाइन होते हैं एक जूल जूल क्या होता है एनर्जी की उनिट होती है एक जूल में कितने आर्ग होते है आर्ग भी किस ख्यूनिट है एनर्जी की उनिट है तो आर्ग तो किस में है CGS में है transgender cgs में होती है और जूल किस में होती है N1U1 बडाबर N2U2 सर आपने ये सिखाया है में तो हाँ N1 कितना है, professor 1. और यह Joule. N2 कितना, professor नहीं पता. और U, sir, कितना है? Hurg. हाँ, भई, सही बात है. अब ढ stress है. Joule किसकी unit होती है? भई, sir, Joule वो, sir, आपकी energy unit है. Energy मालीजी, kyanetic energy लेड़ें. वो formula ख़ड़ा, बहुत पढ़ा होगा, आपने half mv Gracias. सब्सक्राइब यहां से अगर आप यूनिट लिख रहे हो एसाई में में तो मास में क्या होता है सर केजी होता है तो यूनिट नहीं होगी और स्पीड की यूनिट क्या होती है मीटर पर सेकेंड पर स्क्वायर लगा तो इस पे स्क्वायर है दो अब आघी से जैंट ले दो आप आ गया चैन आज उन mieć क्या जाएगा मीटर की संटीमिटर आ जाएगा ठीक है ना और हाज़ेगा सेटी रहता है और ठीक है थे ऑंग स्क्राय करते करतेंग वन के जी में हजार ग्रम टीकेजी मेजार ग्राम एक मीटर में 100 संटी मेठर इसका स्क्वाइर ठीक नविट अ अब यहां पर भी वही सैंप्रोसेस कर रहे इदान रखना अलग नहीं सबसेंद चल रहे ठीक है वुलहां सठीक है तो भई यहां पर देखो ग्राम से ग्राम कट गया सेंटीमेटर स्कॉर चुछ गया थे जार तो यह हो गया और 10 की पावर 4 यह हो गया इसलिए कितना हो गए 4 और 3 7 तो मतलब एक जूल में एक जूल में 10 to the power 7 अर्ग होते हैं यह निका लिया तो आई होप आई होप आपको यहां तक का लेक्चर समझ माया होगा अब नेक्ट लेक्चर जब हम पड़ेंगे तो उसमें लिखना सीखेंगे व कोटी मगर मोटी बाते करेंगे जिस पर आपका ध्यान ही नहीं गया कभी कि यह चीज़े ध्यान भी देने चाहिए उस पर हम बात करेंगे ठीक है डाइमेंशन के बारे में जानेंगे तब तरह लिए बच्छा पार्टी तेंक्यू सो मच अपना ध्यान रखिए और दूसरा वीडियो जो नेक्स्ट वाला लेक्षर टू आने वाला उसको देखना मत बूली तब तक के लिए बाबाई टेक कियर